चलिए स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। It's going to be quite an interesting lecture today. अभी तक cost sheet के अंदर cost accounts, financial accounts, types of cost, explanation of cost sheet, explanation of financial accounts, फिर cost sheet के रेगुलर क्वेश्चंस। पिछले लेक्चर के अंदर estimated cost sheet. Estimated cost sheet के बारे में एक चीज याद दिलाता हूं and then we will continue. Estimated cost sheet मतलब पिछले साल की cost sheet लेंगे, उसके अंदर सम अपने को चेंजेस बताएगा। हम लोग new cost sheet next year की अंदाजे के हिसाब से, मतलब एस्टिमेटेड के हिसाब से will try to be making that cost sheet. This is whatever is the meaning of the term estimated cost sheet. उसके अंदर एक चीज जो मैंने स्पेसिफिकली वो बोला था, direct materials and direct labour are always per unit cost. Direct material and direct labour are always per unit cost, क्योंकि ये डायरेक्ट कॉस्ट है। डायरेक्ट कॉस्ट मतलब हर यूनिट के लिए लगता है, तो कभी भी कोई भी चेंजेस होगा तो हम लोग पर यूनिट को अप्लाई करेंगे, ठीक है। These are variable cost, variable cost are per unit cost, but then there are other cost also that are fixed cost. Okay, अगर कभी फिक्स्ड कॉस्ट के अंदर चेंजेस होगा तो हम लोग लमसम के अंदर चेंजेस कर देंगे, ठीक है। अभी आज का एटलीस्ट जो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन are not alike, लेकिन जो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है that is all about decision making. Decision making का मतलब क्या होता है? कुछ डिसाइड करना। ऑब्वियसली business के अंदर, रोजमर्रा की लाइफ के अंदर तुमको बहुत सारे डिसीजंस लेने पड़ते हैं कि यार क्या करूं, मेरा सेलिंग प्राइस क्या होना चाहिए, इस कस्टमर को बेचूं या ना बेचूं, ये करूं या ये करूं, दोनों में से वो वाला काम करूंगा जो मेरे लिए अच्छा होगा, okay, etcetera etcetera. That is what we are going to be doing as such, ठीक है। तो एक रूल business का याद रखना, कभी भी तुमको कुछ भी डिसाइड करना है ना, तो एक रूल जिंदगी भर business का याद रखना, वो वाला काम करो जिससे घर पे पैसा ज्यादा आए। So that option is always better where profit is highest. That option is always better where what is highest? Profit. And profit doesn't mean profit per unit वगैरह, no. Okay, common sense चीज है, तुमको यहां पे लिख के वो बोल देता हूं। मेरे पास दो ऑप्शन था, या एक रुपए का प्रॉफिट कमाऊं, ठीक है, पर यूनिट, पर यूनिट, ठीक है, या पंद्रह रुपए का प्रॉफिट कमाऊं पर यूनिट। मेरे पास ये दो ऑप्शन था। को बोलता सर यही अच्छा है ना, नहीं, एक और चीज, अगर मैं एक रुपए का प्रॉफिट कमाना चाहता हूं, सिर्फ एक रुपए का, तो ना मेरे को सेलिंग प्राइस कम करना पड़ेगा। अगर मैंने सेलिंग प्राइस कम किया, मेरा साल का एक लाख यूनिट बिक जाएगा। अगर मेरे को पंद्रह रुपए का प्रॉफिट चाहिए ना, तो मेरे को सेलिंग प्राइस बहुत ज्यादा रखना पड़ेगा। सेलिंग प्राइस ज्यादा रखेगा, डिमांड कम हो जाएगा। तुम लोगों ने इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड तो करके रखा हुआ है, और ना पूरे साल के अंदर सिर्फ पचास यूनिट ही बिकेगा। ओके, अब मेरे को जरा बोलो, तुमको फर्स्ट ऑप्शन करना है कि सेकंड ऑप्शन करना है?
अगर तूने फर्स्ट ऑप्शन किया तो एक लाख रुपए कमाएगा, सेकंड किया इन दिस पर्टिकुलर केस तो साढ़े सात सौ रुपया कमाएगा। बेटा first option is better no यार। तो business के अंदर वो ऑप्शन हमेशा सबसे अच्छा होता है जिधर तुम लोगों को प्रॉफिट सबसे ज्यादा मिलता है। That option is always best wherever absolute profits are the highest. ठीक है, तो कभी भी this is true even for final CA also. Okay, कोई परसेंटेजेस वगैरह does not matter in business. Business के ना what matters is money. Okay, खुद ब खुद अगर सपोज ऐसा ही एक अजीब गरीब एग्जांपल मेरे को अगर देना हुआ तो अंबानी ने अपने business के अंदर इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, ठीक है, उसने फैक्ट्रीज वगैरह लगा के रखा हुआ है, जियो के इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर उसने इतना इन्वेस्ट किया हुआ है, ठीक है, उसको उस इन्वेस्टमेंट के ऊपर साल का दो परसेंट का प्रॉफिट आता है। तो बोलते सर सिर्फ दो percent. Okay, first example. Second, मैंने अपने business के अंदर इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, ठीक है, मेरे को उस business के ऊपर थर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न आता है। जितना भी मैंने इन्वेस्टमेंट किया मेरे को हर साल उसके ऊपर थर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न आता है। मेरे को जरा बोलो कौन बंदा बड़ा, वो बड़ा कि मैं बड़ा? तो बोलते सर आप बड़े। ऑब्वियसली नॉट. ओके, तुमको देखना पड़ेगा टू परसेंट किसका। अभी उस बंदे ने सपोज अपने business के अंदर वन बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है, तो उसको हर साल यहां पे पॉइंट जीरो टू बिलियन का प्रॉफिट होता है। मैंने अपने business के अंदर यहां पर सपोज, अ, एक करोड़ का इन्वेस्टमेंट करके वो रखा हुआ है, वो भी यार रुपीस के अंदर। ओके, तो मेरे को हर साल पैंतीस लाख रुपए का प्रॉफिट होता है। ओके बेटा, he is very big no as compare to us. Okay, so what matters is always absolute money. What matters is always absolute money. Same concept also आप लोग FM के अंदर सीखोगे in the chapter of capital budgeting. Okay, कि business चलाने के लिए पैसा चाहिए, परसेंटेजेस पर यूनिट अपने को क्या करने का है। Okay, what matters is money that you all take home. Okay, तो वो ऑप्शन हमेशा अच्छा जिधर प्रॉफिट इन टोटलिटी सबसे ज्यादा, किधर प्रॉफिट पर यूनिट सबसे ज्यादा है। लेकिन अगर उधर टोटल प्रॉफिट कम हो जाएगा तो मेरे को क्या करने का है? ओके, घर जो मैं लेके जाऊंगा दैट इज एब्सोल्यूट प्रॉफिट। ठीक है, इस इंट्रोडक्शन से मैं अभी ये वाला जो क्वेश्चन है स्टार्ट कर रहा हूं। ठीक है, ध्यान से पढ़ना। A Limited has a capacity to produce one lakh units of a product every month. Its works cost at various levels of production is as under. Level in percentage, works cost per unit. ठीक है, कोई एक कंपनी है उसका कैपेसिटी 1 लाख यूनिट्स पर मंथ है, पर मंथ है, per month. It's works cost, works cost मतलब फैक्ट्री ओवरहेड्स नहीं, वर्क्स कॉस्ट मतलब फैक्ट्री कॉस्ट, फैक्ट्री कॉस्ट, ठीक है। एक सेकंड, फैक्ट्री कॉस्ट के चार नाम होते हैं, factory cost, works cost, production cost and manufacturing cost, ठीक है। At various levels are as follows. Level in percentage 10%, 10% मतलब 10% ऑफ 1 लाख मतलब 10,000। अगर आप 10,000 यूनिट प्रोड्यूस करोगे तो आपका वर्क्स कॉस्ट पर यूनिट 400 हो जाएगा, ठीक है। अगर 20% करोगे तो 390 हो जाएगा, 30% हो जाएगा, अगर 30% करोगे तो 380 हो जाएगा, 40% मतलब 40,000 यूनिट्स तो 370 हो जाएगा। ऐसे करते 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 अगर 100% पे काम किया, 100% बोले तो 1 लाख यूनिट्स पर मंथ, तो आपका वर्क्स कॉस्ट गिर के 310 हो जाएगा, ठीक है। आगे its fixed administration expenses amount to 1,50,000, तो ये एक और खर्चा है। And fixed marketing expenses amount to 2.5 lakh rupees per month respectively. The variable distribution cost is 30 per unit, ठीक है। आगे ध्यान से जरा पढ़ो। It can market, मेरे को तुमको शॉर्ट्स नहीं बताने का है। It can market 100% of its output at 500 per unit provided it incurs the following further expenses. तो वो लोग 100% पर ऑपरेट करके जितना गुड्स बनेगा उतना गुड्स बेच सकता है, लेकिन तब सेलिंग प्राइस जो है कितने रुपीस का होएगा बेटा, 500, ठीक है। Provided it incurs the following further expenses, तो ये वाला वो 100% पे तभी ऑपरेट करेगा, और इट कैन मार्केट मतलब it can sell 100% of its output at 500, तो 500 is nothing but selling price, okay. Provided it incurs the following further expenses. A, it gives gift items costing rupees 30 per unit of sale, हर यूनिट के साथ वो 30 रुपीस का gift they. Second, it has lucky draws every month giving first prize of 50, second prize of 25, third prize of 10,000 and three consolation prize of 5,000 each to the customers buying the product. चलिए ठीक है, आगे it spends 1 lakh rupees on refreshments every month served to its customers. चलिए ठीक है। It sponsors a television program every week at cost of 20 lakhs per month. ठीक है, आगे uh, it can market 30% of its output at 550. ये लाइन ध्यान से पढ़ना। It can market मतलब it can sell 30% of its output at 550 without incurring any of the expenses referred to in A to D above. अगर उसको सिर्फ 30% तक ही अपना गुड्स बेचने का है, ठीक है, तो वो किस प्राइस के ऊपर बेच सकता है, 550।
और फिर उसका ये जो ए टू डी का खर्चा है ना, ये वाला भी खर्चा नहीं होगा। Advise the company on the course of its action, show the supporting cost sheets. ठीक है, तो cost sheet का ही क्वेश्चन है यार। वो लोग क्या बोलता है, कंपनी को ना एडवाइस करो, एडवाइस करो। ठीक है, तो चलो कंपनी को एडवाइस कर देंगे। उन लोगों ने क्या बोला, advise the company on the course of its action. ठीक है, तो मतलब तुमको कंपनी को बताने का है भाई at what level to operate. 10% पे ऑपरेट करें, 20% पे ऑपरेट करें, 30 पे करें, 40 पे करें, 50 पे करें, 60 पे करें, 70, 80, 90, 100। ठीक है, तो अगर तुम्हारे पास कुछ भी और करने के लिए नहीं है आज का पूरा का पूरा दिन, तो तुम लोग क्या कर सकते हो, तुम लोग ना 10 कॉस्ट शीट्स बनाओ अलग अलग, ठीक है, या कॉलमनर बना देना मेरे को चलेगा। ठीक है, तो 10 कॉस्ट शीट्स बनाना। ठीक है, हर एक केस के अंदर अपना प्रॉफिट निकालने का ट्राई करना। Example first cost sheet, sir मैं 10,000 यूनिट प्रोड्यूस करके बेचूंगा। 10,000 कैसे आया बेटा, 10% ऑफ 1 लाख। ठीक है, तो 10,000 यूनिट प्रोड्यूस करके बेचूंगा, 20,000 यूनिट प्रोड्यूस करके बेचूंगा, 30,000 यूनिट प्रोड्यूस करके बेचूंगा, ब्ला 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 ब्ला। ठीक है, ऐसा 1 लाख तक, ऐसा 1 लाख तक। ठीक है, तो इन दैट पर्टिकुलर केस यहां पर आ, कितने का हर जगह पर प्रॉफिट आएगा, वो ऑप्शन अच्छा जिधर तुम्हारा प्रॉफिट जो है वो सबसे ज्यादा हो। और प्रॉफिट, सब लोग मेरे को जरा बोलो, पर यूनिट प्रॉफिट के total profit, total profit, what matters is total profit. अभी तुम लोग को मैंने यहां पर वही वाला एग्जांपल दिया था, what matters is absolute profit. ठीक है, this is one thing, this is one thing. ठीक है, तो अगर तुम लोग के पास कुछ भी करने के लिए नहीं है आज का पूरा का पूरा दिन, क्या करना, 10 कॉस्ट शीट्स बना लेना। ठीक है, और देखना 10 कॉस्ट शीट के अंदर टोटल प्रॉफिट किधर ज्यादा आता है। ठीक है, अच्छा एक और चीज, इस क्वेश्चन के अंदर देख, रॉ मटेरियल का तो कोई स्टॉक था ही नहीं, डब्ल्यूआईपी का भी कोई स्टॉक नहीं है, और देखो when they all say no we will operate at 10%, मतलब we will produce and sell 10,000 units per month. तो यहां पे कोई फिनिश गुड्स का स्टॉक भी नहीं आने वाला। ठीक है, तो आप क्या करो, 10 कॉस्ट शीट बना लो, 10,000 यूनिट पर 10%, 20,000 यूनिट पर 20%, ब्ला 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 ब्ला। जिधर भी टोटल प्रॉफिट ज्यादा होगा दैट ऑप्शन इज बेटर। और अभी तुम लोग को एक चीज समझ में आ जाएगा, सर पर यूनिट वाला कॉलम नहीं बनाएंगे तो चलेगा, चलेगा, क्योंकि we are only interested in one thing and that is total profit किधर ज्यादा है, तो टोटल का ही कॉलम बनाएंगे। ठीक है, तो अभी 10 कॉस्ट शीट बनाना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, लेकिन 10 कॉस्ट शीट भी क्यों बनाए, क्या करते हैं, एक बार ना डेटा तुम लोग जरा बराबर से अपने मन के अंदर पढ़ो, बराबर से पढ़ना। तुमको वर्क्स कॉस्ट देके रखा हुआ है, वर्क्स कॉस्ट देके रखा हुआ है, ठीक है, उसके बाद तुम्हारे पास जो अभी मेरे को तुमको ये वाला चीज तो दिखाना ही पड़ेगा, मैं वो पढ़ ही देता हूं ताकि वो सस्पेंस भी ना रहे यार। पढ़ो। Whenever there is a question where decision making is to be done, every company goes for that option where profit is highest. Profit always means total absolute profit, ना ही परसेंटेज ना ही पर यूनिट। जिधर भी टोटल प्रॉफिट ज्यादा आएगा that is going to be the best option. ठीक है, तो चलो अब ये वाला चीज ना मैं इरेज ऑफ कर रहा हूं, मेरे को ये वाली चीज की कोई जरूरत नहीं। ठीक है, अच्छा तो अभी मैं तुम लोग को क्या बोलता हूं, बराबर से सुनना। यहां पे ना क्या बोला था, it can market 100% of it output at 500 per unit provided it incurs the following further expenses. चलो ठीक है, तो अगर आपको 100% तक आपका गुड्स बेचने का है तो आप उसको 500 रुपए के ऊपर प्राइस करो और ए टू डी का आप खर्चा कर दो, सामने वाला चीज बोला। और देखो यहां पर एक और लाइन क्या दी, it can market 30% of its output at 550 per unit without incurring any of the expenses referred to in A to D above. अगर आपको 30% तक ही गुड्स बेचने का है ना, 30% तक ही, ओके, तो आपका प्राइसिंग क्या होने वाला है 550। And in this particular case यहां पर you will not incur the expenses from A to D above. अभी जरा ध्यान से सुनना, देखो मैं क्या कर रहा हूं, बराबर से सुनो। ये लास्ट लाइन पढ़ के ना मेरे को एक चीज स्ट्राइक होता है, लास्ट वाला लाइन एक और बार पढ़ूं, it can market 30% of its output at 550 per unit without incurring any of the expenses referred to in A to D above. मतलब अगर आपको 30% तक ही गुड्स बेचने का है, मतलब 30,000 यूनिट्स प्रोड्यूस करके बेचने का है, तो आप किस प्राइस के ऊपर बेच सकते हो, 500, सॉरी 550, और आपको ए टू डी का खर्चा करने की कोई जरूरत नहीं। मैं इस सारे डेटा को ना उल्टा करता हूं। उल्टा मतलब अगर आपको 30% से ज्यादा गुड्स बेचने का है, अगर आपको 30% से ज्यादा गुड्स, मतलब if you want to be operating at 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100%, ठीक है, तो आप लोगों को सेलिंग प्राइस 500 करना पड़ेगा, क्योंकि 550 रहने वाला है टिल 30%। अगर आपको डिमांड और जनरेट करने का है तो आपको प्राइसिंग अपना कम करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपको 30% के ऊपर बेचने का है, एक तो आपको सेलिंग प्राइस कितना कर देना पड़ेगा 500, एंड ऑब्वियसली आपको ए टू डी का खर्चा करना पड़ेगा। जो अभी मैंने बोला है that is complete reversal of this particular line. उन लोगों ने बोला था 30% तक ही बेचने का है तो 550 रुपीज के ऊपर बेचो और ए टू डी का खर्चा नहीं करो। मतलब अगर 30% से ऊपर बेचने का है तो आपको 500 रुपया का प्राइस रखना पड़ेगा और ए टू डी का खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है। इनडायरेक्टली मैं तुमको बोलता हूं मैं क्या इंटरप्रेट कर रहा हूं, इट कैन मार्केट, यहां पे एक वर्ड आता है up to, up to, up to, up to, it can market up to 100% of its output at 500 per unit provided it incurs the following further expenses. अगर आपको यहां पर तीस परसेंट के ऊपर कुछ भी कुछ भी कुछ भी, क्योंकि यहां पर ना तीस परसेंट का लिमिट तो नीचे दे दिया उन्होंने, क्या बोला तीस परसेंट तक ही बेचने का है तो प्राइस फाइव फिफ्टी रखो, ए टू डी का खर्चा वो नहीं करो, ठीक है। मतलब अगर तीस परसेंट के ऊपर बेचने का है तो फिर सेलिंग प्राइस फाइव हंड्रेड करना पड़ेगा। और आपको यहां पर एक और काम जो करना पड़ेगा, that is nothing but in this particular case you will have to incur the expenses from A to D above, ठीक है। तो अब मैं तुमको कुछ यहां पे वो बता रहा हूं, दैट इज सुपर इंपॉर्टेंट, ठीक है, सुपर इंपॉर्टेंट। देखो यहां पर कुछ ऐसा लेवल मैं क्या कर रहा हूं, टेन, ट्वेंटी और थर्टी परसेंट, ठीक है, ये तीनों चीजों को इकट्ठा कर रहा हूं, तुमको समझ में आ जाएगा क्यों। और उसके बाद यहां पर फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एटी, नाइंटी और उसके बाद हंड्रेड, ठीक है। बराबर से अभी जरा सुनना, देखो बराबर से सुनना। अगर आपको टेन, ट्वेंटी, थर्टी, टेन परसेंट बोले तो टेन थाउजेंड यूनिट्स, ट्वेंटी परसेंट बोले तो ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स, थर्टी परसेंट बोले तो थर्टी थाउजेंड यूनिट्स। अगर आपको इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन के लिए जाने का है तो आप जरा देख, वर्क्स कॉस्ट, वर्क्स कॉस्ट बोले तो फैक्ट्री कॉस्ट, यहाँ पे चार सौ दिया हुआ है, यहाँ पे थ्री नाइंटी दिया हुआ है, यहाँ पे थ्री एटी दिया हुआ है, ठीक है। इस टेबल के अंदर ये वाला जो आपका टेबल था, ठीक है, इस टेबल के अंदर ये वाला चीज आप लोगों को दे के रखा हुआ है, ठीक है। एक और चीज, और यहां पे इसके अलावा क्या-क्या खर्चे होंगे, देखो यहां पे एक आपको फिक्स्ड एडमिनिस्ट्रेशन डेढ़ लाख का दिया हुआ था, फिक्स्ड एडमिनिस्ट्रेशन तीनों केसेस के अंदर एक यहां पे डेढ़ लाख रुपए का फिक्स्ड एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा हो जाएगा, वन एंड हाफ लाख। उसके बाद जरा देखो एक और कॉस्ट भी है, फिक्स्ड मार्केटिंग विल बी ढाई लाख रुपया, सो देयरफॉर फिक्स्ड मार्केटिंग ये जो है टू एंड हाफ लाख रुपीस, ठीक है, that is one extra cost. और उसके बाद जरा देखो the variable distribution cost amounts to thirty per unit, goods को डिस्ट्रीब्यूट करने का जो खर्चा है वो thirty per unit, so therefore per unit cost होएगा, मतलब this will become variable cost, तो वो कितने का है बेटा, थर्टी, ठीक है। और ये सारे केसेस के अंदर तुमको ए टू डी का खर्चा करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, तो वो वाली चीजें नहीं आएंगी। अपार्ट फ्रॉम दैट ऐसा करेगा तो तुम्हारा सेलिंग प्राइस जो है थर्टी परसेंट तक कितने रुपीस का होने वाला है, five fifty. This is the data for, this is the data for ten percent, twenty percent, thirty percent, ठीक है। ये जो है ये कॉमन डेटा है और ये वाला भी जो है ये कॉमन डेटा है, वर्क्स कॉस्ट अलग-अलग है जो मैंने अलग-अलग लिख दिया, ठीक है। अभी उसके बाद ये सारी चीजें मैं ब्लू कलर के अंदर लिख रहा हूं, ठीक है, सुनो अभी जरा ध्यान से। अगर फोर्टी टू हंड्रेड परसेंट तक गए बोले तो forty thousand units, fifty thousand units, blah blah blah, this will be going up to one lakh units, ठीक है, this will be going up to one lakh units. तुम्हारा फिक्स्ड एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का हो जाएगा, ये वाला खर्चा तो अभी भी होएगा।
ये टू एंड हाफ लाख वाला खर्चा तो अभी भी होएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट ये तीस का खर्चा तो अभी भी होगा। सेलिंग प्राइस तुम्हारा फाइव हंड्रेड हो जाएगा और उसके बाद तुम्हारे चार और खर्चे हो जाएंगे। चार खर्चे मैं एक बार पढ़ देता हूं एक एक करके, I write down over here. देखो जरा, इन दिस पर्टिकुलर केस यहां पर क्या दिखा, it gives gift items costing thirty per unit of sale, so therefore gift items thirty per unit. ये भी जो थर्टी था ये भी पर यूनिट ही था, ठीक है, दिस इज वन थिंग। उसके बाद यहां पे और क्या है, it has lucky draws every month giving first prize of fifty, fifty दिमाग में रखो, सेकंड प्राइस ऑफ ट्वेंटी फाइव, तो fifty plus twenty five seventy five thousand के gift, third prize is of ten thousand, it become eighty five thousand, and three consolation prize of five thousand each to the customers buying the product, ठीक है। तो थ्री कॉन्सोलेशन प्राइस फाइव थाउजेंड के बोले तो फिफ्टीन थाउजेंड प्लस एटी फाइव थाउजेंड, तो यहाँ पे जो गिफ्ट्स वगैरह हैं वो यहाँ पे कितने का आ जाएगा बेटा, वन लाख, वो जो प्राइजेस वगैरह है, ठीक है। फिर उसके बाद C, it spends one lakh rupees on refreshments every month serve to its customer, तो खाना पीना वगैरह वो देंगे, तो वन लाख रुपीज का अपना और खर्चा। It sponsors television programme at cost of twenty lakhs per month. हम लोग हर चीज एक मंथ के लिए बात करें तो प्लीज इंटू ट्वेल्व नहीं करना, ये भी जो था पर मंथ ही था, ये भी जो था पर मंथ ही था, तो दिस विल बी ट्वेंटी लैक्स, ठीक है। ये वाला जो लेफ्ट हैंड साइड पे डेटा है ना, ये सारा का सारा टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट पर है, ठीक है। ये वाला जो खर्चा है ये फोर्टी से लेके हंड्रेड परसेंट तक का खर्चा है, ठीक है। अभी हम लोग यहां पर ध्यान से सुनना जरा, मैं क्या बोलने वाला हूं। अगर तुम्हारे पास कुछ भी करने के लिए नहीं है, आप क्या करो, टेन कॉस्ट शीट्स बनाना स्टार्ट करो। एक्सेल के ऊपर भी बना सकते हो, वो तुम्हारा मर्जी। ऑब्वियसली एग्जाम्स के अंदर Excel is not an option. Ten, twenty, thirty and forty to hundred percent, ठीक है। आ, बराबर से सुनना, देख एज कंपेयर टू, बराबर से सुनो, एज कंपेयर टू टेन एंड ट्वेंटी परसेंट, खुद ब खुद जरा सोचना, थर्टी थाउजेंड पर प्रॉफिट हमेशा ज्यादा ही आएगा। बोलते सर क्यों ज्यादा क्यों आएगा? देखो एक मिनट, पहले मेरे को जरा बोलो, इन दस कॉस्ट शीट में से कौन सा कॉस्ट शीट सबसे अच्छा होगा? सर वो कॉस्ट शीट सबसे अच्छा होगा जिधर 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 तुम्हारा जो है टोटल प्रॉफिट सबसे ज्यादा है। तो मेरे को हर कॉस्ट शीट बना के बेसिकली टोटल प्रॉफिट ही निकालना है। मैं तुमको क्या बोलने का ट्राई कर रहा हूं, थर्टी परसेंट पर बोले तो तीस हजार यूनिट पर प्रॉफिट हमेशा ज्यादा ही आएगा। वो तो सर आपको कैसे मालूम? मेरे को नहीं मालूम, लेकिन मैं तुमको रीजंस दे रहा हूं, ठीक है। वो रीजन जरा सोच के देखना, तुमको भी पता चल जाएगा। रीजंस फर्स्ट, अगर प्रॉफिट पर यूनिट, अगर प्रॉफिट पर यूनिट सेम भी रहता है, अगर प्रॉफिट पर यूनिट सेम भी रहता है, अगर प्रॉफिट पर यूनिट सेम भी रहता है, याद रखना यहां पे तीस हजार यूनिट है, उसी सेम प्रॉफिट पर यूनिट को अगर आप लोग दस, बीस या तीस हजार से मल्टीप्लाई करोगे तो प्रॉफिट किधर ज्यादा आएगा बेटा, तीस हजार पर, क्योंकि ज्यादा यूनिट्स हैं। तो अगर प्रॉफिट पर यूनिट सेम ही रहता है, more number of units will obviously mean more amount of profit, ठीक है। That is one thing, first thing.
सेकंड सेकंड सेकंड, अगर सोचोगे 30% पर वर्क्स कॉस्ट पर यूनिट और कम हो जाता है, कितना हो जाता है? 380। तो अगर तुम्हारा पर यूनिट कॉस्ट कम हो जाएगा 30% पे, तुम्हारा प्रॉफिट 30% पर और बढ़ जाएगा ना, क्योंकि तुम्हारा कॉस्ट कम हो गया। So therefore works cost is lower at 30%, तो ऑब्वियसली, तो ऑब्वियसली प्रॉफिट विल बी हायर, ठीक है। और एक लास्ट थर्ड, बराबर से सुनना, तुम लोग जो भी कर, तू जो भी कर, ये वाला जो तेरा फिक्स्ड कॉस्ट है ना 30,000 तक सेम ही रहने वाला है, वन लाख फिफ्टी और टू लाख फिफ्टी वो तो वही रहने वाला है। जरा सोच, fixed cost remaining fixed, it is obviously better to operate at highest level, क्योंकि तेरा फिक्स्ड कॉस्ट तो वैसे भी सेम ही रहेगा। खुद ब खुद जरा सोचो, मेरे पास ऑप्शन है कि मैं एक बारी में या 250 बच्चों को पढ़ाऊं या 300 बच्चों को पढ़ाऊं, 250 और 300 दोनों सेम क्लास के अंदर फिट हो जाएंगे। मेरा जो कैपेसिटी है वो तो 400 है, ओके, तो चाहे मैं 250 लूं चाहे मैं 300 लूं, जरा सोचो मेरा रेंटल तो वही रहेगा, ओके। तो which particular option is better sir? 300 is better sir, okay, obviously 250 से अच्छा 300, रेंट तो वैसे भी सेम ही रहने वाला है। So therefore fixed cost remaining fixed, it is obviously better to be operating at what particular level यार? हाईएस्ट लेवल, ठीक है। तो अगर तुम लोग को टाइम पास करने का मन है पूरा दिन, तो आप 10 और 20% पर भी cost sheet बनाओ। मैं नहीं बनाने वाला, क्योंकि मेरे को मालूम है 30% पर cost sheet हमेशा ज्यादा प्रॉफिट ही दिखाएगा। I think everything is clear. जो मैंने 10 टू 20 और सॉरी जो मैंने 10, 20 और 30% के लिए बोला कि 30% will be showing higher profit, ditto same चीज, डिट्टो सेम चीज 40 टू 100% के लिए भी तो ट्रू है। जरा सोच लो, अगर प्रॉफिट पर यूनिट सेम भी रहा, more number of units will be getting, will be getting you all more amount of profit. Second, works cost बेटा यहां पे 310 है जो बाकी सब जगह से कम है, तो ऑब्वियसली 100% is better. Third option, third option in this particular case, fixed cost remaining fixed. देखो ये भी फिक्स्ड कॉस्ट है, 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 ये भी फिक्स्ड, जो भी कॉस्ट लमसम के अंदर दिया हुआ है वो फिक्स्ड कॉस्ट है। Fixed cost remaining fixed, it is always better to be operating at highest level. तो मतलब अगर तू पागलों की तरह पूरा दिन स्पेंड करता to be making all these cost sheets no, तो भी अपने को 100% के ऊपर ज्यादा प्रॉफिट ही आता। So therefore out of all the things, out of all the things, it is better to be operating at highest level over here. It is better to be operating at highest level over here. That highest level in this particular case will be 100%, that is 1 lakh. तो अभी मैं टाइम पास नहीं करने वाला हूं, मैं क्या करने वाला हूं, अपने को सिर्फ दो ही कॉस्ट शीट्स बनाने का है। मेरे को जरा बोलो दो कॉस्ट शीट मतलब किस लेवल के ऊपर, 30% एंड 100%। और जिधर भी प्रॉफिट ज्यादा आएगा that option will be a better option for us. जिधर भी प्रॉफिट ज्यादा आएगा मतलब टोटल प्रॉफिट, ठीक है, that is what we are going to be doing in this particular question. अच्छा तो स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा एक और चीज जो मैंने अभी तक नहीं बोला था वो अभी मैं तुम लोग को बोल रहा हूँ। इस क्वेश्चन के अंदर फिनिश्ड गुड्स स्टॉक है कि नहीं है? नहीं है ना, तो याद रखना format of cost sheet does not matter. हम लोग फिर भी शायद cost sheet के फॉर्मेट के हिसाब से ही बनाएंगे, लेकिन जरा सोचो ना, format of cost sheet will only matter if there are stocks. ना फिनिश गुड्स स्टॉक है, ना डब्ल्यू आई पी स्टॉक है, रॉ मटेरियल स्टॉक तो वैसे भी नहीं है। आप कोई भी चीज किधर भी डाल दो बेटा, प्रॉफिट तो सेम ही आएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस के ना अगर आप लोगों ने फॉर्मेटिंग की तरफ ध्यान नहीं भी दिया ना तो भी चल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग सिर्फ यहाँ पे cost sheet जो है दो ही लेवल्स पे बनाने वाले हैं। मेरे को लास्ट टाइम बोलो कौन से दो लेवल पे सर, एक 30% पर और एक 100% पे। So that's what we all are doing right now, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, नेक्स्ट पेज पे चलता हूँ। लिखिए जरा प्लीज, ये कौन सा क्वेश्चन है यार, क्वेश्चन नंबर 9, एक सेकंड ना, हम्म, क्वेश्चन नंबर 9। चलिए तो लिखिए जरा please, cost sheet at the two levels. अच्छा यहां पे ना दो अलग अलग पार्ट नहीं है कि 30% पर बनाओ 100% हो, तो हम लोगों ने सोचा, ये मैं तुमको इसलिए बोल रहा हूं, अगर दो अलग अलग पार्ट्स नहीं है ना, तुम लोग कॉलमनर भी बना दोगे, अपना काम हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, cost sheet at the levels of 30% and 100% for 1 month. चलो सुनो, तो एक यहाँ पे ना थोड़ा सा प्रेजेंटेशन की तरफ ध्यान देते हैं। लेवल एक 30% और एक 100%। अच्छा तुम्हारा मेरा बात हो गया है कि अपने को ना यहाँ पर, अ, पर यूनिट वाला कॉलम नहीं चाहिए, स्टॉक्स नहीं था, उन लोगों ने नहीं बोला कि पर यूनिट वाला कॉलम बनाओ, तो क्यों बनाएंगे फिर, ठीक है। लेवल 30% मतलब number of units to be produced and sold 30,000, और यहां पे कितना आ जाएगा बेटा, 1 लाख, ठीक है। And these are number of units to be produced and sold in 1 month, ठीक है। अभी अपना यहां पर जो कॉलमनर है सिर्फ टोटल वाला कॉलम ही है, there is no per unit column as such, ठीक है।
Number of units to be produced and sold 30,000 and 1 lakh. चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। तो जब स्टार्ट कर रहे हैं तब डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर, लेकिन मैं क्या बोलता हूं इस क्वेश्चन के ना बेटा डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर से मैं स्टार्ट ही नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे को इस क्वेश्चन के ना डायरेक्टली कौन सा कॉस्ट देकर रखा हुआ है, वर्क्स कॉस्ट। तो works cost compensates for direct material, direct labour, direct expenses and factory overheads. उन सबका total is factory cost, no factory cost बोले तो वर्क्स कॉस्ट, ठीक है। तो यहां पे आप लोग पहले जरा लिखिए वर्क्स कॉस्ट। अच्छा, अगर 30% पर करेंगे, अगर 30% पर करेंगे तो 30% पे करेंगे तो वर्क्स कॉस्ट पर यूनिट कितना होगा, 380। लेकिन आप लोग पर यूनिट की cost sheet नहीं बना रहे हो, आप लोग तो टोटल cost sheet बना रहे हो। सो 380 इंटू 30,000, ठीक है। और उसके बाद अगर 100% पे काम करेंगे तो तुम्हारा जो वर्क्स कॉस्ट है कितने का हो जाएगा, 310 इंटू 1 लाख, ठीक है। तुम लोग कैलकुलेटर थोड़ी देर के बाद उठाना, ठीक है, अभी नहीं उठाना। This is your works cost, this is your factory cost, ठीक है। और उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड टू प्रोडक्शन, ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ, अपने पास एडमिनिस्ट्रेशन है, लेकिन उसके लिए अगर कुछ नहीं बोला तो बेटा फिर वो जनरल ओवरहेड्स ही हो जाएंगे। तो यही तुम्हारा वर्क्स कॉस्ट होगा, ठीक है। और यही तुम्हारा क्या बोल देते हैं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होगा, यही तुम्हारा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी होगा। उसके बाद ऐड यहां पे आ जाएगा, और कौन सा कौन सा खर्चा है, एक मिनट, सी ओ जी एस के बाद बेटा क्या आता है, एक एडमिनिस्ट्रेशन आता है, तो यहां पे आप लोग लिख सकते हो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन। अच्छा, मैं ना सारा का सारा डेटा मैंने यहाँ पे एक समरी प्रिपेयर किया था, I will take it up from there only. ये जो फिक्स्ड एडमिनिस्ट्रेशन है दिस इज 1,50,000, दोनों जगह पे 1,50,000 आप लोग डाल दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद ऐड, यहां पे देखो जरा, पहले एक मिनट मैं तुमको समरी से ही दिखाता हूं। फिक्स्ड मार्केटिंग कॉस्ट भी था, तो यहां पर आइए, fixed marketing cost कितने का था बेटा? टू एंड हाफ लैक्स, ठीक है। उसके बाद एक मिनट मैं सम पर ही जा रहा हूं, और एक ये थर्टी था वेरिएबल डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट, तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर ही आ जाएगा। सो एड वेरिएबल डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट, वो कितने का है? थर्टी पर यूनिट ऑफ सेल ना, तो थर्टी इंटू थर्टी थाउजेंड और उसके बाद थर्टी इंटू वन लाख। अच्छा, ये हो गए तुम्हारे पहले वाले सारे के सारे कॉस्ट, ठीक है। ये कर लिया, ये कर लिया, ये कर लिया, ये तो पहले भी लगते थे, अभी भी लगेंगे, ओके, तो ये वाला काम हो गया। और उसके बाद ये तेरे चार एक्स्ट्रा खर्चे ए बी सी डी, इनका डिस्क्रिप्शन जो है ना मैं टेक्स्ट बुक के अंदर ही देखता हूं। It gives gift items costing thirty per unit of sale. याद रखना ये वाले खर्चे जो हैं आप लोगों के, ये तुम्हारे ओल्ड के अंदर मतलब थर्टी परसेंट वाले के अंदर तो नहीं होते थे, ओके, लेकिन हंड्रेड परसेंट वाले के अंदर होंगे, ठीक है। तो यहां पे आइए, gifts thirty per unit of sale into one lakh, ठीक है। फिर उसके बाद यहां पे ये प्राइजेस था, lucky draws I write down, या फिर आप प्राइजेस लिखो, तो ऐड प्राइजेस। अच्छा, एक पचास हजार का था, एक पच्चीस हजार का था, एक दस हजार का था, और यहाँ पे पाँच हजार के तीन थे, मतलब पंद्रह हजार। तो ये वाला टोटल मैं डायरेक्टली लिख ही रहा हूँ, ये वाला काम तुम्हारे लिए नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। ये सब कुछ ए के अंदर नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद add, it spends one lakh rupees on refreshment served every month to its customers, so therefore यहां पे ऐड रिफ्रेशमेंट्स कितने का है बेटा? वन लाख। फिर उसके बाद it sponsors a television program at a cost of twenty lakhs per month, तो यहां पे ऐड स्पॉन्सरशिप, तो ये वाला फिगर जो है कितना आ जाएगा बेटा? ट्वेंटी लैक्स, मैंने टू लैक्स लिख दिया, ट्वेंटी लैक्स, ठीक है। बस मेरे ख्याल से ये वाला काम कर लेंगे। This will give you cost of sales, उसके बाद add profit will give you sales. अभी बेटा सेल्स के लिए तेरे को सेलिंग प्राइस की जरूरत पड़ेगी। सेलिंग प्राइस अगर थर्टी परसेंट पे काम करते हो तो फाइव फिफ्टी है, हंड्रेड परसेंट पे काम करते हो तो अपने को उसको फाइव हंड्रेड करना पड़ेगा, into thirty thousand units and into one lakh units.
अभी फटाफट सब लोग अपना कैलसी लो, ओके, और मेरे को तुम लोग यहाँ पे प्रॉफिट्स जो हैं बैलेंसिंग फिगर के तौर पे निकाल के देना। सुनो, जब तुम्हारा ये वाला काम हो जाएगा तो यहाँ पे एक कंक्लूजन भी लिखने का है, company should operate at dash level 30% या 100% दोनों में से एक, as it results in highest profit, as it results in highest profit। ठीक है, चलिए अभी आप लोग अपना कैलसी लो, फटाफट अपने ये वाले जो काम है बेटा खत्म करने का ट्राई करो। Let's see who finishes off first. 380 into 30,000, 38 lakhs, एक काम हो गया। 104 लाख सेकंड काम हो गया। ठीक है, company should operate at profit बेटा किधर ज्यादा है, 100% पे, 104 लाख। अच्छा सुनो, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, आईसीए ने उसका आंसर मॉड्यूल के अंदर दिया है। इट्स ओनली दैट उन लोगों को ना ये वाला चीज लिखना चाहिए था कि हम लोग 10, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ये सब लेवल्स के ऊपर हम लोग cost sheet क्यों नहीं बना रहे हैं। उन लोगों को वो वाला जो चीज है वो चीज लिखना चाहिए था, उन लोगों ने वो नहीं लिखा। मैंने तुम्हारा शॉर्ट्स के अंदर I have written that particular thing over here. Okay, so यहाँ पे that particular thing is printed. Wherever there is a question, this thing I have read it up before, लेकिन एक और बार मैं पढ़ रहा हूँ। Wherever there is a question where decision making is done, every company goes for the option wherever there is highest profit. Profit always means total highest profit. अभी इस क्वेश्चन के लिए एक special note, as compared to 10 and 20%, 30% will also will always show higher profit. This is because Even if profit per unit remains same, higher units will mean higher profit. Second, works cost per unit is lower at 30% as compared to 10 and 20%. Fixed cost remaining fixed is better to be operating at highest level. Hence, we only make a cost sheet at 30%. ठीक है, तो हम लोगों ने 10 और 20% के ऊपर cost sheet नहीं बनाया है। For this, by the same explanation, as compared to 40 to 90, 100% will show a higher profit. Therefore, we have only made two cost sheets, one at 30, one at 100, and we go for that option wherever profit is highest. ठीक है, चलो। और this particular work is altogether done. तुम्हारा जो ये वाला काम है ये हो गया। ठीक है, अभी आगे चलते हैं।
You can also enroll for our other subjects of CA Foundation, CA Inter, CA Final by visiting either www.ajnext.com or www.ajnextonline.com. For any help, call 808-032-4444.
आगे तुम्हारा क्वेश्चन नंबर 10 आ गया। Now unit cost sheet, वैसे in real life unit cost sheet means cost sheet for one unit of the product. ठीक है, in reality it means that particular thing. ठीक है, स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 10 से। The cost structure of an article, the selling price of which is 45,000 is as follows. Direct material 50%, direct labor 20%, overheads 30%. अच्छा एक सेकंड फिर से पढ़ता हूं। The cost structure of an article whose selling price is 45,000 is as follows. कोई एक प्रोडक्ट आप लोग बनाकर बेचते हो, उसका सेलिंग प्राइस कितना है 45, और उसका जो कॉस्ट का स्ट्रक्चर है, सेलिंग प्राइस 45 है, कॉस्ट कुछ और होएगा, ओके, तो उसका कॉस्ट का स्ट्रक्चर दिया हुआ है, उसके नाम मटेरियल 50% है, लेबर 20% है, ओवरहेड 30% है। अभी आगे ध्यान से पढ़ना। An increase of 15% in the cost of the materials and 25% in the cost of the labor is anticipated. These increased cost in relation to these increased cost, cost बढ़ गया ना, यहाँ पे लिखा है increase of 15% the cost of materials and 25% the cost of the labor is anticipated. वो लोग क्या सोच रहे हैं, मटेरियल कॉस्ट जो है इतने से बढ़ जाएगा, लेबर कॉस्ट जो है इतने से बढ़ जाएगा। तो अभी कॉस्ट बढ़ गया, अभी कॉस्ट बढ़ेगा और अगर सेलिंग प्राइस सेम ही रखा प्रॉफिट कम हो जाएगा ना। उन लोगों ने देखो वही लिखा, these increase cost in relation to the present selling price, present word को अंडरलाइन करना, would cause 25% decrease in the amount of present profit per article. वो लोग क्या बोलते हैं, अगर ये वाला कॉस्ट बढ़ा और अगर तुम लोगों ने सेलिंग प्राइस वही रखा तो तुम्हारा जो प्रॉफिट है 25% से कम हो जाएगा। ठीक है, You are required to prepare a statement of profit per article at present, ठीक है, to compute revised selling price to same to produce same percentage of profit to sales as before. वो लोग क्या बोलते हैं कि ऐसे सेलिंग प्राइस रिवाइज करो ताकि you get same percentage of profit to sales as before, ठीक है। सुनो, अभी तुम्हारे पास इस क्वेश्चन के ना एब्सोल्यूट फिगर्स किस चीज का है, सेलिंग प्राइस का, किस चीज का नहीं है, कॉस्ट का, ठीक है। तो मैं तुम लोग को क्या बोलता हूं, सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, अपने पास ना कॉस्ट नहीं है, ठीक है। मेरे को बोलो cost plus what is equal to selling price, cost plus what is equal to selling price, cost plus profit is equal to selling price, ठीक है। ना अपने पास कॉस्ट है ना अपने पास प्रॉफिट है, लेकिन अपने पास बेटा सेलिंग प्राइस तो है ना यार, ठीक है। तो यहां पर अभी तुम लोग मेरे साथ जरा लिखो, ये क्वेश्चन कौन सा है बेटा, क्वेश्चन 10 लिखो, let present cost per unit be X. को पता है sir present cost per unit क्यों लिखा सर? पूरा सम देख लो इस क्वेश्चन के अंदर ना नंबर ऑफ यूनिट्स का डेटा ही नहीं है। जो भी क्वेश्चन है पूरा का पूरा wordings, in fact this is one of the smallest questions that you all have, I am not saying the answer, लेकिन क्वेश्चंस, और आपके पास जो भी डेटा है एक एक यूनिट का ही है बेटा, ठीक है। So let the present cost per unit be X, let present profit per unit be Y. अच्छा सुनो, अभी प्रेजेंट और उसके बाद प्रपोज्ड, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से जरा सुनना, मैंने प्रेजेंट कॉस्ट को यहां पर एक्स माना है, प्रेजेंट प्रॉफिट को वाई माना है, ठीक है। ध्यान से सुनो, अभी आ, एक ऐसे बनाना, एक सेकेंड, क्या करो, अगर अभी तक नहीं बनाया तो थोड़ा सा ना इसको बड़ा कर लेंगे अपन लोग, विड्थ वाइज, विड्थ वाइज, ठीक है, हम्म, ऐसे कर लेंगे। और ये और ये अंदर दो कॉलम बना देना, ठीक है। ये बनाओ जरा प्लीज।
तो लिखिए जरा प्लीज, मटेरियल, उसके बाद देखो यहाँ पे कौन कौन से कॉस्ट हैं, लेबर, देखना जरा, डायरेक्ट मटेरियल से एक कॉस्ट दिया हुआ है, डायरेक्ट लेबर एक कॉस्ट दिया हुआ है और ओवरहेड्स। अभी यहाँ पे कोई बाइफर्केशन वगैरह नहीं है तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे ओवरहेड्स ही लिख लेता हूँ। ये सारा डेटा अगेन आई रिपीट एक एक यूनिट का ही है। ये सबका टोटल मारेगा तो मेरे को टोटल कॉस्ट मिल जाएगा। कोई ऐसा सोच सकता है सर अगर एक ही यूनिट है तो this is total column, this is per unit column, this, this will, they will become same only no, क्योंकि एक ही यूनिट है। ऐसा नहीं है, मैं कुछ और करने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक ही यूनिट का डेटा है तो मैं पर यूनिट का ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। Total cost add profit will give you, अभी मैं ना सेल्स भी नहीं लिखता क्योंकि सेल्स मतलब सेल्स बहुत सारे यूनिट्स का मिलाकर होता है, यहाँ पे एक यूनिट के बारे में बात है ना, तो सेलिंग प्राइस लिख देता हूँ, ठीक है। ये जो एक्स्ट्रा चीजें हैं ये निकाल देता हूँ। चलो सुनो, मैंने प्रेजेंट सेलिंग प्राइस, एक मिनट, प्रेजेंट कॉस्ट को कितना लिया बेटा, एक्स, ठीक है। प्रेजेंट प्रॉफिट को कितना लिया, वाई। सेलिंग प्राइस यहां पर कितना आ गया, 45,000, ठीक है। लेकिन अभी जरा देखो इस कॉस्ट का ना तीन पार्ट है। देखो उन लोगों ने क्या बोला, the cost structure of an article whose selling price is 45 is as follows. तो उन लोगों ने तुमको कॉस्ट दे के रखा हुआ है, ठीक है। तो जितना भी तेरा कॉस्ट है, 50% मटेरियल कॉस्ट है, 20% लेबर कॉस्ट है, ओवरहेड्स 30% है, और तुम लोगों ने अपना जो कॉस्ट है वो तो एक्स लिया हुआ है, ठीक है। तो एक्स का 50% बोले तो कितना आ जाएगा, 0.5x। लेबर कितना आ जाएगा, 0.2x। तो ओवरहेड्स 30% है, मतलब कितना आ जाएगा, 0.3x। Is this clear? ठीक है। तो ये हो गया मटेरियल, ये हो गया लेबर, ये हो गया तुम्हारा ओवरहेड्स, ठीक है। टोटल कॉस्ट आ गया, add profit get selling price, ठीक है। अभी देखो वो लोगों ने क्या बोला है, मैं ये सब कुछ एक बार निकाल देता हूं। An increase in 15% the cost of the materials and 25% of the cost of labor is anticipated. Anticipated मतलब estimated, ठीक है। तो मटेरियल कॉस्ट 15% से बढ़ने वाला है, तो एक काम जरा करो, 0.5 अपने कैल्सी के ऊपर लो, 0.5, 0.5x वो ठीक है, 0.5 लो, प्लस 15% मारो, कितना आ जाएगा, 0.575x। इस कॉलम में लिखना जिधर मैंने लिखा है। आगे लेबर, लेबर 20% तो 0.2 था ना, प्लस 25% कितना हो जाएगा बेटा, 0.25x। अच्छा अभी अपनी अक्कल यूज करना, ओवरहेड्स के बारे में कुछ नहीं दिया हुआ, उन लोगों ने नहीं बोला यार ये चार पांच लाइन के अंदर ओवरहेड्स के अंदर कुछ चेंज होगा। तो अगर नहीं बोला ओवरहेड्स के अंदर कुछ चेंज होगा तो आप लोग क्या करने वाले हो? सर सेम ही लेंगे सर, तो चलो ठीक है फिर सेम ही ले लो, पॉइंट थ्री एक्स। तीनों का टोटल मार one point one two five x, ठीक है, ये हो गया तुम्हारा ये वाला चीज। अच्छा तो ये हो गया तेरा नया कॉस्ट। अभी देखो आगे क्या दिया हुआ है, these increase cost in relation to the present selling price, present selling price, सम ध्यान से पढ़ने का, प्रेजेंट सेलिंग प्राइस, तो प्रेजेंट सेलिंग प्राइस कितना है 45,000, ठीक है, will result in would cause a 25% decrease in the amount of present profit per article। तो वो लोग क्या बोलते हैं, अगर कॉस्ट बढ़ जाएगा सेलिंग प्राइस वही रहेगा 45,000, तो तुम्हारा प्रॉफिट पर यूनिट 25% से कम हो जाएगा। तो पहले प्रॉफिट कितना था, y मतलब 1y था ना, y मतलब 1y होता है, माइनस 25%, ठीक है, तो ये चीज कितना आ जाएगा बेटा 0.75y। शायद तुमको समझ में आ गया रहेगा, अभी इसके बाद अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तुमको समझा कैसे? ये फर्स्ट इक्वेशन इधर से दिख गई, ये सेकेंड इक्वेशन इधर से दिख गई। अगर अभी तक नहीं दिखी तो यहां पे भी जरा लिखो equations from above, equations from above. तो एक इक्वेशन ये है, देखो जरा, x plus y is equal to 45,000। Second equation ये है बेटा, 1.125x plus 0.75y is equal to 45,000। बस अभी सॉल्व कर लो। अभी सॉल्व करने के लिए ना मैं फर्स्ट इक्वेशन को 0.75 से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि y और y मेरा कैंसिल हो जाए। तो 0.75x plus 0.75y is equal to कैलसी लेने का 45,000 into 0.75, 33,750। सेकेंड वाला सेम ही रखूंगा, this is first, this is second. मैं फर्स्ट को सेकेंड में से सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं, तो 1.125 माइनस 0.75, 0.375x, तो ये और ये तो कैंसिल हो जाएगा। 45,000 माइनस 33,750, ये आ जाएगा 11,250। X is equal to 11,250 divide by 0.375, x is equal to 30,000. 30,000 x इसके अंदर डालूंगा तो y बैलेंसिंग फिगर कितना हो जाएगा बेटा 15,000, तो y is equal to 15,000, ठीक है।
तो x जिधर भी है 30,000, y जिधर भी है 15,000, ठीक है। तो y 15,000, x 30,000, total 45,000, ठीक है। अभी उसके बाद 0.5x, x is 30,000, तो ये वाला फिगर कितना आ जाएगा 15,000। 0.2x, x is 30,000, 30,000 का 0.2 मतलब 20%, 6,000, यहाँ पे कितना आ जाएगा 9,000, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा पार्ट ए। एक बार जरा देखना पार्ट ए के ना क्या पूछा, to prepare statement of present, to prepare statement of profit per article at present. So this is I think statement of profit per article at present. यहां पे ना अभी तुम लोग लिख देना पार्ट ए, अगर मेरी तरह एक लाइन है तो इधर ही खत्म कर देंगे, statement showing profit per unit. तो ये तुम्हारा प्रेजेंट वाला जो स्टेटमेंट है खत्म हो गया, ठीक है। अभी ये स्टेटमेंट ऐसे रखूंगा ना, इससे अच्छा कंप्लीट वो कर देता हूं क्योंकि मेरे को पार्ट बी सॉल्व करना है जिधर मेरे को काम, काम में आएगा। 30,000 इंटू 0.575, ये आ जाएगा 17,250, 0.25 इंटू 30,000, 7,500, ये तो सेम ही रहेगा बेटा 9,000, 1.125 इंटू 30,000, 33,750, 45,000, ये कितना हो जाएगा बेटा 11,250, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा ये वाला काम, ठीक है। अभी पार्ट बी, पार्ट बी पढ़ लेता हूं, बराबर से पढ़ना। To compute revise selling price to produce same percentage of profit to sales as before. वो लोग क्या बोलते हैं, एक ना रिवाइज सेलिंग प्राइस निकाल के दो ताकि you get, ताकि नहीं, ताकि you get same percentage of profit to sales as before. एक सेकेंड देख, अभी ना क्या हो रहा है कि तुम्हारा कॉस्ट बढ़ रहा है, ठीक है। पहले 30,000 था, अभी कितना हो गया 33,750। अगर तुम लोगों ने सेलिंग प्राइस उतना ही रखा तो वो लोग क्या बोलते हैं, प्रॉफिट कम हो जाएगा 11,250, वो तो अपने को दिखाई भी दे रहा है। वो लोग क्या बोलते हैं, अपने को ना सेलिंग प्राइस बढ़ाने का है, ठीक है, सेलिंग प्राइस अपने को रिवाइज करने का है। तो अभी 45,000 is not applicable for part B, और सेलिंग प्राइस बढ़ाने का है तो बेटा फिर तो प्रॉफिट भी चेंज होगा। वो लोग क्या बोलते हैं, हम लोग को सेम प्रॉफिट चाहिए जो पहले था, तो मतलब प्रॉफिट भी चेंज हो जाएगा। तो एक सेकेंड, पहले कॉस्ट 30 था, अभी कॉस्ट कितना हो जाएगा 33,750। Same percentage of profit add करो जो पहले था और फिर उसके बाद नया वाला सेलिंग प्राइस निकाल लो, ठीक है। तो बस यही तुम्हारा पार्ट 2 ऑफ द क्वेश्चन है। तो यहां पे जरा लिखिए पार्ट 2 लिखिए, Revise selling price to get same percentage of profit to sales. To get same percentage of profit to sales. आगे लिख देना एज बिफोर, ठीक है। अभी तुम लोग को नया वाला क्या कंप्यूट करने का है, सेलिंग प्राइस, तो प्रॉफिट भी तो बदलेगा ना यार। लेकिन याद रखना तुम्हारा जो नया वाला कॉस्ट है ना, जो तुम्हारा नया वाला कॉस्ट है बेटा, वो जो तुम्हारा कॉस्ट है वो कितने का है, 33,750। तो एक काम पहले जरा करते हैं, उस पॉइंट से स्टार्ट कर लेते हैं। रिवाइज कॉस्ट 33,750, ठीक है। तुम्हारा कॉस्ट अभी बढ़ के 30,000 से इतना ज्यादा हो जाएगा, प्लस तुमको ना रिवाइज्ड प्रॉफिट भी चाहिए, ठीक है, रिवाइज प्रॉफिट भी चाहिए। तो तुम लोगों को यहां पर क्या मिल जाएगा, रिवाइज्ड सेलिंग प्राइस, ठीक है। तुमको अल्टीमेटली रिवाइज सेलिंग प्राइस चाहिए। अगर तेरे को ये चाहिए तो तेरे को ये भी तो चाहिए। और देखो उन लोगों ने क्या बोला, to compute revise selling price to produce same percentage of profit to sales as before, same percentage of profit to sales as before, same percentage of profit to sales as before. तो मैं तुम लोगों को क्या बोलता हूं, this is same percentage of profit to sales as before. Before मतलब ये वाली कहानी ना, अभी ब्लू के अंदर दिखा रहा हूं, बराबर से देखना। Profit percentage to selling price, profit कितना था 15,000, सेलिंग प्राइस कितना था 45,000। अ, अगर परसेंटेज के अंदर कंप्यूट करना चाहो 15,000 अपॉन 45,000 विल बी 33 1/3%, ठीक है। अब मेरे को वो सब कुछ नहीं करना, या परसेंटेज निकालो या फ्रैक्शंस निकालो, बात तो वही होती है ना। तो मैं तेरे को क्या बोलता हूं, पहले profit to selling price was 1/3 of selling price. एक सेकेंड अंडू करता हूं, अच्छे तरीके से लिखता हूं। पहले प्रॉफिट परसेंटेज, पहले profit percentage to selling price was 1/3 ना। अगर ये चीज नहीं समझ में आ रहा है तो जूम करके देखो, 1/3, तो 15,000 अपॉन 45,000 इज 1/3 नो। वो लोग क्या बोलते हैं, अभी भी हमको 1/3 ही चाहिए। वो लोग क्या बोलते हैं, अभी भी अपने को 1/3 ही चाहिए, ठीक है। तो अगर अभी भी अपने को 1/3 ही चाहिए तो यहां पर अब जरा लिखो, revise selling price, we want 1/3 of selling price. कोई ऐसा बोलता है सर ये आपने क्या लिख दिया, 1/3 ऑफ सेलिंग प्राइस, मतलब जितना भी सेलिंग प्राइस होगा उसका 1/3 इधर आएगा। सर लेकिन सेलिंग प्राइस तो है ही नहीं, तो चलो ठीक है। अभी तुमको इतना और समझ में आएगा शायद, जूम करके दिखाता हूं, जूम करके।
Maintaining one third of selling price is also maintaining half of cost ना यार। कोई अगर बोलता है my profit percentage is one third of selling price, I can be saying no boss, it is also half of cost. ठीक है, तो one third of selling price, क्योंकि मेरे पास सेलिंग प्राइस नहीं है, अगर मेरे पास सेलिंग प्राइस नहीं है in that particular case I can try to be having one half of cost. तो देयरफॉर यहां पे ऐसे लिख सकते हो और हाफ ऑफ कॉस्ट और हाफ ऑफ कॉस्ट। तो थर्टी थ्री सेवन फिफ्टी लो, एक लाइन शायद एक्स्ट्रा बीच में वो छूट गया, दैट्स ओके। तो इसका हाफ बेटा कितना आ जाएगा, thirty three seven fifty divided by two, sixteen eight seven five plus thirty three seven fifty, five zero six two five. समझ में आएगा? This is half of this, हम लोगों ने वही तो किया, बट दिस इज ऑल्सो, अभी तो बोलो ना यार, अभी तो बोलो, this will be one third of this. तो this is the new selling price, जिससे अपने को उतना ही प्रॉफिट परसेंटेज मिलेगा। या प्रॉफिट परसेंटेज का बात कर लो या फ्रैक्शंस का बात कर लो। Example ten percent you can also call as one tenth, no okay. Twenty percent you can also call twenty upon hundred, that is one fifth, no. तो मैंने वही काम किया ना यार। So therefore this will be one third. So this is your end of the answer. ठीक है, इस क्वेश्चन के शॉर्ट्स के अंदर मैंने बस इतना ही लिखा है। Wherever cost is given and we are asked to find selling price, do remember cost plus profit is equal to selling price. मैंने यही वाला चीज यहां पर यूज किया, cost plus profit is equal to selling price. आगे whenever we have to maintain half of cost, it is same as one third of selling price. I guess तुम लोग को वो वाला चीज समझ में आता है। ठीक है, चलिए, my this particular work is all together done. आज के लिए this session is over. Hi guys, welcome to the tip of the day. Her chapter के एंड में और हर चैप्टर के हर लेक्चर के एंड में there will be tips provided. 15 chapters, I have got 15 tips for you all. और हर लेक्चर के एंड में of the same chapter same tip will be there, ताकि तुम्हारे दिमाग के अंदर भी रहे। Today we are going to be having the first tip and something for me that is most important, marks and your time that you devote to your studies are not proportional to each other. कई लोग 16 घंटे पढ़कर भी पास नहीं होंगे, कई लोग 8 आवर्स पढ़ के भी रैंक लेकर आ जाएंगे। It is not dependent upon how God gifted intelligence is. It is all about what your concentration level is whenever you are trying to be studying. जो भी पढ़ाई करो अच्छे तरीके से कंसंट्रेट करके करो। It goes a very long way in life in trying to improve yourself. 8 hours, cut yourself out from many things. अगर आप 8 hours का टारगेट रखे हुए हो तो 8 आवर्स बाकी चीजों की तरफ मत सोचो। तुम्हारा फ्रेंड्स कितना पढ़ाई कर रहा है, नेटफ्लिक्स के ऊपर क्या मूवी आ रही है, keep all those things aside.
It is 8 hours that you are going to be giving to your studies per day. If you are going to be giving for 8 hours, more the better. लेकिन more के चक्कर के अंदर अपना quality of concentration खराब नहीं करो। Study in a wiser way. जितना पढ़ाई करते हो उतना अच्छे तरीके से पढ़ाई करो। Honestly for me 8 to 10 hours is more than enough for you all to be getting a rank also. It's only that how you are spending those 8 to 10 hours without talking to your friends for anything except the doubts. You are not keeping your phone with you and trying to have the distractions. तो 8 hours to 10 hours continuously या फिर in breaks, whatever your mind allows. लेकिन अच्छे तरीके से उतना पढ़ाई कर लो, that should be sufficient enough. This is my first tip of the day. This tip usually is there for those students जो लोग हमेशा एक क्वेश्चन पूछते हैं, सर पास होने के लिए कितने घंटे पढ़ाई करना चाहिए? This is the answer to all those students. Thank you guys. I will see you all with the tips of the day now in chapter number 2. Bye.